हर्याना काबिनेट बैचक की तारीख में बदलाब हुआ है अब 27 नवंबर को काबिनेट की बैचक होगी पहले 28 नवंबर को होनी थी ये बैचक मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हर्याना सचवाले में ये बैचक होगी विथानसभा के शीत कालीन सत्र की तारीख पर इस बैचक में मोहर लग सकती है तो हर्याना काबिनेट की जो बैचक होने वाली थी उसकी तारीख में बदलाब पिया गया है 27 नवंबर को ये बैचक बुलाई गई है पहले 28 नवंबर को ये बैचक होनी थी मुखे मंतरी मनुहरला के देच्टा में हर्याना सचवाले में ये बैचक बुलाई गई है पिताल सबाके शीत कालीन सत्र की तारीख पर इस बैचक में मोहर लग सकती है आए सीधे रुख करेंगे अपने सबाता रवी चंदेल का रवी क्या खबर है ये तारीख में बदलाव की वज़ा क्या है और किन माइनों में ये बैचक एहम है लुखे मुखे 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 में हर्याना मंतरी मंदल की बैचक जो पहले 28 नवंबर को हर्याना सच्छी वाले में सुबह 11 बज़े हुनी थी अब इस प्राटिक में तप्लाव कर जिया गया है वे प्राटिक नवंबर को तपहर बाद शाम चार बज़े की जाएगी और इस प्राटिक में इस तरीके पे जिए हम दिकर करें उच्छे की ठीख है उन पर उन पर उन मंद्री मंद्र की प्राटिक में परिवर्टिक किया लिया है कब से हो सकता है शीद कालीन सत्र शुरू करें तो 20 और 20 बिसंबर से शीद कालीन सत्र की शुरूआ है वो हो सकती है चीक है और क्या माना जाए रवी जो शीद कालीन सत्र है जो पिछला सत्र था वो काफी छोटा था तो इस बार का सत्र जो है उसका उसकी अवधी क्या हो सकती है उसकी जूरेशन क्या हो सकती है इस बार के सत्र को लेकर पहले से ही अलियांगी तक्षी दनों का दिक्र करें खास और पर इमेलों की ग्रॉसे विखाय गादे से चोटाला का दिक्र करें तो उनकी करब से चीजये तौर पर कहा गया है कि शीज़कार इन सत्र की जो अब्धी है उसे तीन दिनों से अधिक बढाया जाना चाहिए जो परकार ताकि तमाम मुदों पर जो है मुझे अप्टा की ग्रा सके कि कि सिर्च पर कॉंगरेस तो कॉंगरेस भी लगातार जो है तो उसमगत देखना अब्धी जो है तो उसमगत देखना अब्धी तीन दिनों से बनाई जाएगी आखरी के तीन दिनों पर तक भी जो है वो रखा जाएगा ठीक है दने बाद आपकार अबीज चानकारी के लिए